दोस्तो मैं हूँ विश्वजीत आप सभी लोगों को मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है दोस्तो आप सभी लोगों ने भूतों के कहानिया अपना दादा दादी नाना नानी से तो सुनी होंगे लेकिन जब हम बड़े होते हैं तो इन बातों पर कम यकिन करने लगते हैं मगर जब हमारे साथ कोई घटना होती है तो हमें किसी अद्रिश्य सक्ति का एहसास होने लगता है बूत प्रितों का जिक्र हमारी धार्मिक पुस्तकों में भी है क्या साइन्स इनके वजूत पर रौष्णी डालती है वह गनेकिन पैरनॉर्मल एक्टिविटी पर क्या राय रखते हैं इन सभी के बारे में इस वीडियो में जानेंगे उससे पहले में आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट करना जाओंगा प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर कर दीजिए अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चलिए शुरू करते हैं भूतों का विशे बहुत रोमान चकर और डराबना रहा है हर कोई इनके बारे में जानने के दिल्चस्पी रखता है भारती नहीं पूरी दुनिया में भूतों कर लेकर कई तरह की बाते सामने आते हैं यहां तक कि इन बिशे पर बॉलिवूड हॉलिवूड समय दुनिया बन में कई फिल्म बन चुकी है आईए जानने की कोशिश करे कि क्या सच में भूत होते भी है भूतों का साइंटिफिक रूप से एवलिएट करने में एक कठिना यह है कि सर्प्राइजिंगली बहुत प् पुस्तक गोस्टली इनकाउंटर्स दा हांटिंग्स ऑफ एवरीडे लाइफ के लिए भूत के अनुभफ करता हो का एंटेवू लिया मतलब जो गोस्ट एक्सप्रियेंसर का एंटेवू लिया तो उन्होंने पाय कि कई पार्टिसिपेंट्स को यकीन नहीं था कि उन्हें भूत का सामना करना पड़ा है और वो अनिश्चित बने रहें मतलब कंफर्म नहीं थे कि इस तरह की घटनाय भी संबफ थी सिर्फ इसलिए कि उन्होंने ऐसा कुछ नहीं देखा जो भूत की कंवेंशनल इमेज के साथ मैच करता हो इसके बजाए कई पार्टिसिपेंट को बस यही विश्वास हो गया था कि उन्होंने कुछ अलोकिक अनुवफ किया है मतलब मिस्टीरियस असाधरन डेंजरेस यह सब कुछ उन्होंने अनुवफ किया इस प्रकार बहुत सी लोग जो भूतिया अनुवफ होने का दाबा करते हुए रिकोर्ट पर जाते मतलब मीडि कॉमन फेक्टर है इसे आसानी से समझा नहीं जा सकता था पर्सनल अनुवफ एक बाद है लेकिन साइन्टिफिक एविडेंस दूसरी बाद है गोस्ट इन्वेस्टिगेटिंग की जाच करने में कटनाई का एक हिस्सा यह है कि भूत क्या है इसके एक सारवोविक रूप से स फिर भी लोग भीविन प्रकार के भूतों के लिए अपनी बीचे स्ट्रेनिया बनाते हैं मतलब इस्पेशल काटागोरी बनाते हैं चैसे कि पोल्टर जेस्ट्स रेसिडूल हांटिंग्स इंटेलिजेंस स्पिरिट्स एंड शाडव पीपल बेसक यह सब बना हुआ है जैस या तो वो ठोस बस्तु के माध्धम से उन्हें परिशान किये बिना आगे बढ़ सकते हैं या वो दरबाजे बंध कर सकते हैं और पूरे कमरे में बस्तु को इधर उधर फेक सकते हैं लौजिक और बहुतिकी के नियम के अनुसार ये एक या दूसरे है अगर भूत मानब आ जाता है और उन्हें पूलीश के लिए अपने हत्यारों को पहचान करने में सक्सम होना चीए सबाल चलते रहेंगे बूते के बारे में किसी वी दावे के बारे में डावट करने के लिए लौजिकल रिजिन उठते रहते और ये उठते भी रहेंगे घोस्ट हांटर राबा करते है क्योंकि वो हाई-टेक साइंटिफिक इकुप्मेंट यूज करते जैसे कि गेजर काउंटर्स इलेक्ट्रो मैंगनेटिक फिल्ड डेक्टर्स आयों डिटेक्टर्स इंफारेट कैमरा और सेंसिटिव माइक्रोफोन फिर इस एकुप्मेंट में से कोई भी रि आज के चूले से जो निली लपेटे निकलती है इसका मतलब आपके घर में भी भूत है लेकिन यह पॉसिलिटी है कि आज के भूत सिकारी द्वदा एविडेंस के रूप में लिए गए कई संकेतों को गलत के रूप में देखा जाएगा भूत सिकार वाले टीवी शो में लो भूतों का फुकता सबूत नहीं देता है कुछ धोका है जो लोगों को बेवकूप बनाने के लिए बनाये गया है बाकी कबल यह साबित करता है कि यह कभी-कभी साउंट फिक्चर या दूसरे संकेतों को पकड़ सकते जिनकी लोग एक्सपेक्ट नहीं करते मतलब लोग उस सायथ आप भी पहले से जानते हैं मानते लेकिन अब इसे एक रिसर्च की द्वारा साबित भी किया गया है पैरानर्मल या असामानिया एक्टिविटी की कई कहानिया है और इनमें अक्सर अधिश्च भूत की बात की जाती है स्विस्ट फ्रेडल इंस्टूट आफ टेक्नो सामना हुआ यह सामना होने की बहुत सारे कारें साइंटिस्स ने डिस्कवर किया है उनका डेटा दिखाता है कि आप हमेश्व अपनी आग कान या दिमाग पर भरोसा नहीं कर सकते हैं चलिए कुछ एक्जमपल लेते हैं स्लीप पैरलाइसिस एक ऐसी बीमारी है जिसमें बै लगाने की लिए जाच की कि कोई संदेश तो नहीं है क्या आपने किसी को आपका नाम पुकारते सुना है जब कोई नहीं था हूँ आपके क्या आपने कभी किसी चहरे या आकृति को अंधेरी छाय में देखा है डेविट स्मेल्स जोके साइकोलोजिस्ट है वो कहते है इन फैमियों को मतिवर्म या हैलोजिनेशन के रूप में भी गिना जाता है वो सोचते हैं कि लगबख सभी के पास ऐसा अनवव होते हैं हमें से ज़्यादा तो लोग उन्हें अंदेखा करते हैं लेकिन कुछ लोग इसे भूत समच लेते हैं यह बैपक रूप से दाबा किया जाता है कि अलवर्ट आइंस्टेन ने भूतों की मौजूद्गी पर आधुनिक फीजिक्स के एक थियोरी दी जिसे थार्मोडाइनमिक्स का पहला नियम कहते हैं इस नियम के मुताबिक उर्जा ना तो बनाए जा सकती है ना डिस्ट्रॉय की जा सकती है यह सिर्फ एक रू सरल है बिल्कुल मिस्टिय नहीं है तो चलिए इसे बिस्तार से समझते हैं प्रूपिसर बेन कॉक्स कहते हैं घर्फ और इंपॉसिबल सिंस देबरिक दी लॉस ऑफ थार्मी मिक्स थार्मोडाइनमिक्स के चार लो एं जीरत लो फॉर्स्ट लो और थर्ड लो जीरत लो यह जब दो सिस्टम किसी तिस्रे सिस्टम के साथ उस्मिय साम्मे में हो मतलब थर्मल इकुईली बिरम में हो तो वो दोनों सिस्टम आपस में एक दूसरे के साथ थर्मल इकुईली बिरम में होंगे सेकेंड लोग कहता है एनर्जी अधिक एनर्जी वाली शेत्रे से कम एनर्जी वाली शेत्रे की और ट्रांसपर होती रहेगी जब तक दोनों की बीच का जो टेंपरेचर है वो इकुल होना जाए उसी दोरान एनर्जी की कुछ मात्रा हीट के रूप में बदल कर पडिवेश में मिल जाते हैं इस प्रकार कोई भी सिस्टम ओड़र दसा से डिस ओड़र दसा में डायरेक्ट होती है इसे इस डिस ओड़र दसा को एनेट्रोपी कहते हैं थर्ड लोग कहता है कि आप एपसूड जिरो तक पहुंची नहीं सकते अगर भूत उर्जा से बने होते तो वह थार्मोडाइनेमिक्स के दूसरे नियम के कारण उर्जा खो देते इसलिए किसी भी सिग्निफिकेंट पिरिड ऑफ टाइम के लिए अपनी संरचना और और को बनाये रगना उनके लिए असंबब होगा अगर भूत दुनिया के साथ बातचित कर रहे थे तो वह खुद को या दूसरे बस्तों को आगे बढ़ा रहे होंगे और सायद प्रकाईजा धनी उत्सरजित कर रहे होंगे इसलिए पहले और दूसरे नियम के कारण वह अस्तित्व से बाहर हो जाएंगे हंटेट हाउस को भूतिया माना जाते हैं लेकिन यह असंबब है क्योंकि भूत उर्जा खो देगा और अस्तित्व से गायब हो जाएगा भूत प्रेत को संबब बनाने का एक मात्रत तरीका यह होगा कि वह अपने अस्तित्व को बनाया देखने के लिए इंभार्मेंट से एनर्जी प्राप्त करें ए थोड़ा आपको कंफुजिंग लग रहा हैं यह आपको बाकी एक्स्पाइश्टितों में क्लिर हो जाएगा Congressman betrayed की में आपको बताया कि entropy किसे का जाता है एंट्रूपी भूत की बीफियता है। जदि उर्जा को अंदर डाला जाता है तो एक प्राणली अधिक बैवस्तित नहीं होगी। इसे बास्तव में अधिक होने के लिए उर्जा खर्च करने की आबशक्ता होती है अधर्वाइस यह सहावी ग्रूप से डिजॉडर का पालन करेगी उधारन के लिए एक कमरा तब तक गंदा हो जाएगा जब कि कोई उसे साफ करने में प्रयास करके उर्जा खर्च ना करें सो पदार्थिया उर्जा के अधर्वाइस निराकार भूत बनाने के लिए एनरजी खर्च करने की आबशक्ता होगी भूत जदी वह अस्तित्व में है तो उर्जा से बने होंगे फिर उन्हें प्रकट होने के लिए उर्जा खर्च करनी होगी इसलिए वह फिर से लंबे समय तक नहीं रहेंगे लेकिन पहली बार में उर्जा कहांसे आती है थार्मोडायनमिक्स का पहला नियम कहता है कि उर्जा का निर्वान चाहे तो इसके लिए आपको ठोज सबूत के आवशकता होगी भूद भूतिक दुनिया की वाइकनिक समझ के अनुरूप नहीं है जैसे वोकेबल कालपनिक रूप में ही मौजूद है चलिए एक interesting तरीकों के भारे में बात करते हुग जिस तरीके से लोग आत्माव से बात करते हैं। है कि क्या है वेजी बोड आपनी से बहुत सरे मुवी में देखे होंगे इस बोड पे कुछ एफ़ाबेट और नंबर लिखे होते हैं और येस और नो भी लिखें होते हैं जब किसी को आत्मा औसे बात करनी हो तो वह अंधेरे में जाते हैं और कुछ मुंबत्य जलाते हैं और आखे बंद कर लेते हैं उसके बाद उस बोट के एक ट्रेंगुला सा सेब होते हैं इसे प्लैंचेट कहते हैं इसके बाद आत्मा से सवाल करना होता है अगर आत्मा जवाब देती है तो हाथ अपने आप येस और नो के उपर जाएंगे जि इडियो मोटर एफिक्ट कहते है Monobigan U格ly Boat पीछे कारण इडियो मोटर एफिक्ट को मानता है Boat पर जो कुछ भी चल रहा होता है उसे जो ही इनसान कर रहा होता है जो इसे चला रहा होता है इनसान को इस बात सही से इसलीं नहीं होता है क्योंकि उस समय वह इंसान सब संस्था Communist मांड में होता है इस वी जी बूट पे जो आपका हाथ अपने आप चल रहा है इसमें आपका ब्रेंट आपके हाथों को सिगणल को नियुक्त चलने के लिए आप देखेंगे कि उसी डिरेक्शन में यह घूम रहा है तो घर में आप इसको एक बाद ट्राय करकर देख लिजेगा आपको पता चल जाएगा साइकोलोजिस फिलिफ टाइसोन का कहना है कि जदी आप यह नहीं जज कर सकते कि भूत की कहानी या डरावना अनुवप बास्तविक में है या नहीं तो आप एड़र्टिस्मेंट्स बोगस मेडिकल कियर्स और फेक नूस से भी मुर्क बन सकते हैं सभी के लिए जानना बहुत है कि जानकरी पर सवाल कैसे उठाये जाए और उचीत रिजनबल रियलिस्टिक एक्स्वेंशन कैसे प्राप्त किया जाए तो अगर कोई आपको भूतों की कहानी सुनाता है तो इसका अनंद ले लेकिन बिलीफ ना करे या दरखे कि आपका दिम इसका अन हाईए लेकिन